हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Mumbai Indians versus Kolkata Knight Rider के बीच IPL का जो अगला मुकाबला खेला जाएगा इसके बारे में। और दोस्तों दोनों टीम्स के स्टैट्स के ऊपर पूरी डिटेल एनालिसिस करेंगे और जानेंगे यहाँ से कौन से प्लेयर बेस्ट ऑप्शन रहेंगे स्मॉल लीग और खास करके ग्रैंड लीग के लिए। तो दोस्तों इस मुकाबले में आप सभी को टीम बनाते समय थोड़ी बहुत कंफ्यूजन हो रही होगी, क्योंकि एक तरफ है मुंबई की टीम जो कि लगातार मुकाबले हार रही है और दूसरी तरफ है कोलकाता की टीम जो कि बहुत ही अच्छे फॉर्म में है। तो यहाँ पर हम लोग पहले पूरी डिटेल एनालिसिस करेंगे दोस्तों, उसके बाद टीम कॉम्बिनेशन भी जानेंगे। तो बात कर लेते हैं पहले एनालिसिस के ऊपर। तो दोस्तों गौर कीजिएगा, 3 तारीख को ये मुकाबला खेला जाएगा शाम में 7:30 बजे से। और ग्राउंड की बात करें तो वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में ये मुकाबला होगा, जो कि मुंबई इंडियंस का होम ग्राउंड है। और इस ग्राउंड की खास बात यह है कि यहाँ पर फास्ट बॉलर को काफ़ी मदद मिलती है। तो डायरेक्ट बात कर लेते हैं इस ग्राउंड की पिच रिपोर्ट के ऊपर। तो अभी तक इस ग्राउंड पर दोस्तों T20 के 115 मुकाबले खेले गए हैं, जिसमें से पहले बैटिंग करने वाली टीम 52 मुकाबले जीती है और चेस करने वाली टीम 63 मुकाबले। तो जो भी टीम यहाँ पर टॉस जीतेगी दोस्तों पहले बॉलिंग करने का ही निर्णय लेगी, क्योंकि बाद में ड्यू फैक्टर के कारण यहाँ पर बॉलिंग करना मुश्किल हो जाता है। एवरेज स्कोर इस ग्राउंड पर आप सभी को 170 के ऊपर ही देखने को मिलेगा। हाईएस्ट स्कोर यहाँ पर बैंगलोर ने 235 रन बनाया हुआ है और लोएस्ट स्कोर यहाँ पर कोलकाता का ही है, जो कि 67 रन पर ऑल आउट हो गई थी। और स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो दोस्तों 150 के नीचे 27 बार स्कोर बना है, 150 और 170 के बीच में 26 बार, 170 और 190 के बीच में 34 बार और 190 के ऊपर यहाँ पर 28 बार स्कोर जा चुका है। और जो इस साल 4 मुकाबले इस ग्राउंड पर खेले गए हैं, जिसमें से 2 मुकाबला तो यहाँ पर मुंबई जीती है, लेकिन पिछला मुकाबला यहाँ पर चेन्नई दोस्तों 20 रन से जीत कर आ रही है। और इन चारों मुकाबले में दोस्तों हाई स्कोरिंग मैच देखा गया है। और इन चारों मुकाबले में दोस्तों यहाँ पर फास्ट बॉलर को मिली है दोस्तों 39 विकेट और स्पिनर्स को मात्र 3 विकेट। तो इस ग्राउंड पर दोस्तों स्पिनर्स को बिल्कुल भी मदद नहीं मिलती है। फर्स्ट इनिंग में देख सकते हैं कि मात्र 2 विकेट मिली है दोस्तों स्पिन बॉलर को और फास्ट बॉलर को 20 विकेट। और सेकेंड इनिंग में दोस्तों स्पिनर्स को मिली है मात्र 1 विकेट और फास्ट बॉलर को 19 विकेट। तो यहाँ पर फर्स्ट इनिंग हो या सेकेंड इनिंग, आपको केवल और केवल फास्ट बॉलर पर ही फोकस करना है टीम बनाते समय। अब इसके बाद डायरेक्ट बात कर लेते हैं यहाँ पर हेड टू हेड रिकॉर्ड्स दोनों टीम्स की। तो दोस्तों दोनों टीम्स के IPL के इतिहास में अभी तक 32 मुकाबले हुए हैं, जिसमें से मुंबई इंडियंस 23 बार बाजी मारी है और वहीं कोलकाता 9 बार। तो हेड टू हेड में तो दोस्तों मुंबई इंडियंस का पकड़ा बहुत ही ज़्यादा भारी है। और वैसे भी ये मुकाबला दोस्तों वानखेड़े स्टेडियम में खेला जा रहा है, तो मुंबई के जीतने का बहुत ज़्यादा चांसेस भी है। और इस साल दोस्तों दोनों टीम्स का यह पहला मुकाबला है। पिछले साल एक मुकाबला हुआ था जो कि 5 विकेट से जीती थी मुंबई इंडियंस। रिसेंट फॉर्म आप लोग देख सकते हैं कि मुंबई का बहुत ही बेकार है, 5 में से रिसेंट में एक ही मुकाबला जीते हैं और कोलकाता दोस्तों रिसेंट में 5 में से 3 मुकाबला जीत कर आ रहे हैं। अब दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी को ये बोल दूं कि जो लोग भी टेलीग्राम पर नहीं जुड़े हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप सभी लोग जल्द से जल्द जाकर जुड़ जाइए। यहाँ पर आपको स्मॉल लीग के साथ साथ ग्रैंड लीग की भी टीम्स मिलेगी बिल्कुल फ्री में टॉस के बाद। और आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अब इसके बाद डायरेक्ट बात कर लेते हैं क्या रहेगी मुंबई इंडियंस की इस मुकाबले में प्लेइंग 11। तो आप सभी को ओपनिंग करते हुए ईशान किशन के साथ रोहित शर्मा दिखेंगे, फिर सूर्य कुमार यादव, तिलक वर्मा, हार्दिक पांड्या, टिम डेविड, निहाल वधेरा, मोहम्मद नबी और बॉलिंग सेक्शन से दोस्तों पीयूष चावला, कॉटजे, जसप्रीत बुमराह और यहाँ पर नुवान थुसारा।
स्टार्टिंग में दोस्तों आपको यहाँ पर थुसारा और जसप्रीत बुमराह बॉलिंग कराते दिखेंगे और आखिरी ओवर में जसप्रीत बुमराह और कॉटजे। अब इसके बाद डायरेक्ट बात कर लेते हैं इन सारे प्लेयर्स के रिसेंट परफॉर्मेंस के ऊपर। तो सबसे पहले बैट्समैन पर नजर डालें तो ओपनिंग बैट्समैन ईशान किशन दोस्तों पिछले मुकाबले में 32 रन की पारी खेले। रोहित शर्मा दोस्तों लगातार 3 मुकाबले से फ्लॉप हो रहे हैं, तो यहाँ पर आप लोग रोहित शर्मा को ड्रॉप भी कर सकते हैं एक टीम में। लेकिन अगर आप लोग 4-5 टीम बना रहे हैं तो एक टीम में कैप्टन भी जरूर रखिएगा, क्योंकि ये इनका होम ग्राउंड है और होम ग्राउंड पर दोस्तों रोहित शर्मा और सूर्य कुमार यादव बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस करते हैं। बाकी दोस्तों सूर्य कुमार यादव तो दोस्तों पिछले मुकाबले में 10 ही रन बनाने पाए थे, लेकिन रिसेंट में दोस्तों 78 रन और 52 रन की भी पारी इसी ग्राउंड पर खेले हैं। तो सूर्य कुमार यादव का सबसे अच्छा रिकॉर्ड है दोस्तों इस ग्राउंड पर। तो रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव इस मुकाबले के लिए डिफरेंशियल पिक रहेंगे, जिनको ज़्यादा कोई नहीं लिए हैं। तिलक वर्मा की बात करें तो पिछले मुकाबले में फ्लॉप हो गए थे, 7 रन ही बनाने पाए थे, लेकिन रिसेंट में 63 रन, 65 रन, 34 रन, 31 रन बना चुके हैं। तो तिलक वर्मा की बात करें तो अगर आप लोग टॉप ऑर्डर के तीनों बल्लेबाज को ले रहे हैं दोस्तों, फिर आप लोग तिलक वर्मा को ड्रॉप कर सकते हैं। और अगर आप लोग टॉप के 3 में से एक को भी ड्रॉप कर रहे हैं तो फिर तिलक वर्मा को आप लोग जरूर लेकर चलिएगा, क्योंकि दोस्तों रिसेंट के कुछ मुकाबले में देखा जा रहा है कि मुंबई की पूरी की पूरी टॉप ऑर्डर फ्लॉप हो जा रही है, इसीलिए लो ऑर्डर के प्लेयर्स को ज़्यादा मौका मिल रहा है। और पिछले मुकाबले में हार्दिक पांड्या दोस्तों 0 रन पर आउट हो गए थे। अब इसके बाद बात कर लेते हैं यहाँ पर लो ऑर्डर से। तो लो ऑर्डर दोस्तों पिछले मुकाबले में निहाल वधेरा दोस्तों 46 रन की पारी खेले, टिम डेविड 35 रन की और मोहम्मद नबी 1 रन की। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि मुंबई के टॉप ऑर्डर फ्लॉप हो जा रही है पिछले कुछ मुकाबले से, इसीलिए लो ऑर्डर के प्लेयर्स को ज़्यादा मौका मिल रहा है। लेकिन इस ग्राउंड में मुंबई का परफॉर्मेंस करना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है ताकि आगे वो दोस्तों प्लेऑफ्स के लिए लाइन में बने रहें। तो अब हम लोग डायरेक्ट बात कर लेते हैं। ये तो होगी दोस्तों बैटिंग सेक्शन से। अब बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो यहाँ पर दोस्तों पिछले मुकाबले में हार्दिक पांड्या को 2 विकेट मिली थी, मोहम्मद नबी, एन थुसारा और दोस्तों कॉटजे को 1-1 विकेट मिली थी। तो अगर आप लोग स्मॉल लीग की टीम बना रहे हैं, सेफ ऑप्शन खोज रहे हैं, तो सेफ ऑप्शन यहाँ पर आप लोग के लिए रहेंगे जसप्रीत बुमराह, फिर कॉटजे और उसके बाद दोस्तों हार्दिक पांड्या। इन तीनों फास्ट बॉलर पर आपको फोकस करना है। हार्दिक पांड्या भी दोस्तों पिछले मुकाबले में फॉर्म में दिखे थे बॉलिंग सेक्शन से, और बाकी कॉटजे और जसप्रीत बुमराह तो शुरू से फॉर्म में है ही। तो बाकी दोस्तों अगर आप लोग ग्रैंड लीग की टीम बना रहे हैं तो ग्रैंड लीग में पीयूष चावला को ले सकते हैं, क्योंकि इस ग्राउंड पर स्पिनर्स को मदद नहीं मिलती है, तो हो सके इस मुकाबले में मिल जाए। बाकी मोहम्मद नबी भी ग्रैंड लीग के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे और एन थुसारा भी केवल और केवल ग्रैंड लीग के लिए, क्योंकि इनको भी कंटिन्यूस विकेट नहीं मिल रहा है। अब इसके बाद डायरेक्ट बात कर लेते हैं यहाँ पर कोलकाता की क्या रहेगी इस मुकाबले में प्लेइंग 11। तो इधर से जो सबसे बड़ी न्यूज़ निकल कर ये आ रही है कि नीतीश राणा इस मुकाबले में आपको खेलते हुए नहीं दिखेंगे, क्योंकि उनको एक मुकाबले के लिए बैन किया गया है। तो यहाँ पर आप सभी को ओपनिंग करते हुए फिलिप सॉल्ट के साथ सुनील नारायण दिखेंगे, फिर ए रघुवंशी तीसरे नंबर पर, Shreyas Iyer, Venkatesh Iyer, Russell, Rinku Singh, Ramandeep Singh, Mitchell Starc, Varun Chakravarthy, Vaibhav Arora और इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर अंकुल रॉय।
स्टार्टिंग में दोस्तों आपको मिचेल स्टार्क और वैभव अरोरा खेलते हुए दिखेंगे और आखिरी ओवर में दोस्तों यहाँ पर एंड्रू रसल और वैभव अरोरा बॉलिंग कराते हुए दिख सकते हैं। अब इसके बाद डायरेक्ट बात कर लेते हैं इन सारे प्लेयर्स के रिसेंट परफॉर्मेंस के ऊपर। तो सबसे पहले अब ओपनर्स की बात करें तो बिल्कुल अपोजिट आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। जैसे मुंबई के टॉप ऑर्डर के प्लेयर्स बुरी तरह से फेल हो रहे हैं तो दोस्तों कोलकाता के टॉप ऑर्डर के प्लेयर्स बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। सबसे जो बड़ा नाम निकल कर आ रहा है दोस्तों सुनील नारायण और फिलिप सॉल्ट का, जो कि सुनील नारायण पिछले मुकाबले में तो मात्र 15 रन बनाने पाए थे, लेकिन उससे पहले 71 रन, 109 रन, 85 रन की भी पारी खेल चुके हैं। और वहीं दोस्तों फिलिप सॉल्ट लगातार पिछले दो मुकाबले से अर्धशतकीय पारी खेल रहे हैं। तो दोनों टॉप ऑर्डर के बैट्समैन को आपको तो लेकर चलना ही है। पिछले मुकाबले में रिंकू सिंह को टॉप ऑर्डर में भेजा गया था, जो कि 11 रन बनाने पाए थे, फ्लॉप हो गए थे। तो हर बार ऐसा नहीं होगा, तो ये दोस्तों लो ऑर्डर में ही आएंगे बैटिंग करने। बाकी दोस्तों मिडिल ऑर्डर से इस मुकाबले में श्रेयस अय्यर और वेंकटेश अय्यर सेफ ऑप्शन रहेंगे, जो कि पिछले मुकाबले में 33 रन not out और 26 रन not out की पारी खेलकर आ रहे हैं। तो वेंकटेश अय्यर को बहुत ही कम लोग लिए हुए हैं और पिछले 3 मुकाबले से शानदार परफॉर्मेंस किए हैं। तो वेंकटेश अय्यर आप लोग के लिए ट्रम्प प्लेयर हो सकते हैं ग्रैंड लीग के लिए। बाकी ऑलराउंडर सेक्शन से एंड्रू रसल आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, जो कि बैटिंग के साथ बॉलिंग भी करा रहे हैं और पिछले मुकाबले में 24 रन की पारी खेलें। ए रघुवंशी को दोस्तों पिछले मुकाबले में बैटिंग करने का मौका नहीं मिला, तो इनका बैटिंग ऑर्डर फिर से कंफर्म नहीं है, तो ये भी दोस्तों केवल ग्रैंड लीग के लिए ही इंपॉर्टेंट रहेंगे। अब इसके बाद बात कर लेते हैं बॉलिंग सेक्शन से। तो यहाँ पर दोस्तों जो सबसे बड़ा नाम निकल कर आ रहा है हर्षित राणा, जो कि दोस्तों बहुत ही अच्छे फॉर्म में है। तो इस मुकाबले में आपको खेलते हुए नहीं दिखेंगे, तो इनको आपको नहीं लेना है। और अगर आप लोग स्मॉल लीग की टीम बना रहे हैं तो स्मॉल लीग में दोस्तों आपको ज़्यादा फोकस करना है यहाँ पर सुनील नारायण पर एज अ ऑलराउंडर। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग मिचेल स्टार्क पर भी फोकस कर सकते हैं, क्योंकि इनको ज़्यादा कोई नहीं लिया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर वैभव अरोरा और रसल, तो यहाँ पर आपको ज़्यादा फोकस करना है कोलकाता के बॉलर्स पर, क्योंकि कोलकाता के bowlers as compare to Mumbai के तो अच्छे फॉर्म में हैं और बैट्समैन भी। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस मुकाबले में दोस्तों जो ग्रैंड लीग के लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे वरुण चक्रवर्ती और दोस्तों यहाँ पर वरुण चक्रवर्ती दोस्तों इंपॉर्टेंट रहेंगे, क्योंकि दोस्तों वरुण चक्रवर्ती इस मुकाबले में इंपॉर्टेंट इसलिए रहेंगे क्योंकि इनको बहुत ही ज़्यादा लोगों ने लिया हुआ है और इस ग्राउंड पर स्पिनर्स को उतना मदद नहीं मिल रहा है, तो यहाँ पर ये ग्रैंड लीग में आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। अब इसके बाद बात कर लेते हैं तो दोस्तों यहाँ पर Sunil Narine, Mitchell Starc safe option रहेंगे। बाकी वैभव अरोरा, रसल दोस्तों आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं टॉस के हिसाब से, और बाकी रसल को तो आपको लेकर चलना ही है। अब इसके बाद बात कर लेते हैं यहाँ पर की प्लेयर्स के ऊपर। तो दोस्तों इस मुकाबले में जो कोलकाता की तरफ से की प्लेयर रहेंगे वो दोस्तों Philip Salt, Sunil Narine, Russell, Harshit Rana और वरुण चक्रवर्ती। और सॉरी दोस्तों हर्षित राणा नहीं खेलेंगे, आप लोग इनकी जगह पर जोड़ सकते हैं दोस्तों मिचेल स्टार्क को। उसके बाद मुंबई की तरफ से रोहित शर्मा, ईशान किशन, सूर्यकुमार यादव, हार्दिक पांड्या और जसप्रीत बुमराह। तो ये होगी दोस्तों यहाँ पर हमारी पूरी डिटेल एनालिसिस और की प्लेयर। सब डायरेक्ट बात कर लेते हैं टीम कॉम्बिनेशन की। तो दोस्तों यहाँ पर अब हम लोग बात करेंगे टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लोग स्मॉल लीग की टीम देखेंगे दोस्तों, फिर उसके बाद ग्रैंड लीग की।
तो विकेट कीपर में यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, फिलिप सॉल्ट और ईशान किशन, और हम लोग दोनों को लेकर चलेंगे क्योंकि इस ग्राउंड पर ईशान किशन का भी रिकॉर्ड अच्छा है। अगर आप लोग चाहें तो ग्रैंड लीग में आप लोग इनको ड्रॉप कर सकते हैं, लेकिन जो हमारी पहली टीम रहेगी वो दोस्तों स्मॉल लीग की टीम रहेगी, तो यहाँ पर हम लोग दोनों प्लेयर्स को लेकर चलेंगे। और फिलिप सॉल्ट पिछले दो मुकाबले से दोस्तों अर्धशतकीय पारी खेल कर आ रहे हैं, तो इस मुकाबले में इंपॉर्टेंट तो रहेंगे ही। अब इसके बाद बात करें बैटिंग सेक्शन से, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि सूर्य कुमार यादव, रोहित शर्मा और तिलक वर्मा, तीनों बैट्समैन में आपको कंफ्यूजन हो रहा होगा कि तीनों को लेकर चला जाए या दोस्तों तीन में से दो को लेकर चला जाए। तो मैं आपको बोल दूं कि अगर मुंबई की टीम पहले बैटिंग करती है तो आप लोग यहाँ पर तीनों को ले सकते हैं, और अगर दोस्तों मुंबई की टीम टॉस जीत जाती है और पहले बॉलिंग करती है तो उस बेसिस पर आप लोग यहाँ पर रोहित शर्मा और सूर्य कुमार यादव पर फोकस कर सकते हैं, क्योंकि रोहित शर्मा और सूर्य कुमार यादव का दोस्तों बैटिंग में से देखा जाए तो एवरेज इस ग्राउंड पर बहुत ही बेहतरीन है, खास करके सूर्य कुमार यादव का। तो दोस्तों जो हमारी पहली टीम रहेगी वो दोस्तों स्मॉल लीग की टीम रहेगी, तो यहाँ पर मैं दोनों टॉप ऑर्डर के मतलब बैट्समैन को ही लूंगा, जो कि हमारे रहेंगे रोहित शर्मा और सूर्य कुमार यादव। और यहाँ पर मैं तिलक वर्मा को नहीं ले रहा हूँ, क्योंकि मैंने आपको एनालिसिस टाइम बिल्कुल साफ साफ बताया था कि मुंबई इंडियंस के टॉप ऑर्डर के सारे बैट्समैन फ्लॉप हो रहे हैं, इसीलिए तिलक वर्मा और लो ऑर्डर के प्लेयर्स को ज़्यादा मौका मिल रहा है। और अगर इस मुकाबले में रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव जैसा मैं सोचकर टीम बना रहा हूँ, अगर अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे तो फिर तिलक वर्मा को ज़्यादा मौका नहीं मिलेगा। तो उस हिसाब से मैं टीम बना रहा हूँ। टॉस के बाद आपको फाइनल टीम तो टेलीग्राम पर मिलेगी ही, तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, आप सभी लोग जाकर ज्वाइन कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैं कोलकाता की तरफ से श्रेयस अय्यर को लेकर चलूँगा। तो ये होगी दोस्तों यहाँ पर हमारे तीन बैट्समैन। अब इसके बाद ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें तो ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ पर दोस्तों हम लोग सबसे पहले सुनील नारायण को लेंगे और रसल को, जो कि बहुत ही अच्छे फॉर्म में है कोलकाता की तरफ से। उसके बाद दोस्तों कप्तान हार्दिक पांड्या को भी लेकर चलेंगे, क्योंकि हार्दिक पांड्या पिछले मुकाबले में भले ही 0 पर आउट हो गए हों, लेकिन उससे पहले 40-45 रन स्कोर किए थे और बॉलिंग से पिछले मुकाबले में 2 विकेट लेकर आ रहे हैं, तो अच्छे फॉर्म में है, तो यहाँ पर हम लोग इनको लेंगे ही। अब इसके बाद बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो यहाँ पर आप सभी को कन्फ्यूजन हो रही होगी। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि इस टीम में ना ही दोस्तों मैं वरुण चक्रवर्ती को लूँगा और यहाँ पर दोस्तों मैं स्पिनर्स पर ज़्यादा फोकस नहीं करूँगा। भले ही पिछले मुकाबले में वरुण चक्रवर्ती को 3 विकेट मिली हो, लेकिन इस ग्राउंड पर अभी तक दोस्तों 4 मुकाबले मात्र 3 विकेट मिली है स्पिनर्स को और फास्ट बॉलर को लगभग 240 विकेट मिल ही गई है। तो यहाँ पर हम लोग फास्ट बॉलर पर ही केवल फोकस करेंगे, जो कि हमारे जसप्रीत बुमराह रहेंगे, कॉर्जे और नीचे से दोस्तों वैभव अरोरा और मिचेल स्टार्क दोनों में से किसी को ले सकते हैं। मैं मिचेल स्टार्क को इसलिए नहीं ले रहा हूँ क्योंकि दोस्तों मैंने मुंबई के टॉप ऑर्डर के सारे प्लेयर्स को लिया हुआ है, तो यहाँ पर मिचेल स्टार्क पावर प्ले में बॉलिंग कराएंगे, तो मैं सोच रहा हूँ कि इनको विकेट ना मिले, इसलिए दोस्तों मैं वैभव अरोरा को लिया हूँ, जो कि आखिरी ओवर में बीच के ओवर में बॉलिंग कराते हुए आप सभी को दिखेंगे। तो ये होगी दोस्तों यहाँ पर हमारी पहली टीम, जो कि स्मॉल लीग की टीम रहेगी, जो कि हमारे यहाँ पर 3 मैंने बॉलर रखा, 3 ऑलराउंडर, 3 बैट्समैन और 2 विकेट कीपर को। अब कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो उससे पहले मैं बोल दूं कि टॉस इस ग्राउंड पर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा और फिलहाल मुझे पता नहीं है कौन सी टीम टॉस जीतेगी, तो टॉस के बाद आपको फाइनल टीम टेलीग्राम पर मिलेगी, तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया, आप सभी लोग टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। और यहाँ पर दोस्तों जो हमारे कप्तान रहेंगे सुनील नारायण, जो कि बैटिंग और बॉलिंग दोनों करेंगे, और वाइस कप्तान रोहित शर्मा। और टॉस के हिसाब से आप लोग यहाँ पर रोटेट भी कर सकते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन। आप डायरेक्ट बात कर लेते हैं दोस्तों इस टीम की प्रीव्यू, फिर उसके बाद अगली ग्रैंड लीग की टीम के ऊपर।
तो दोस्तों ये रहने वाली हमारे यहाँ पर टीम की प्रीव्यू, जो कि हमारे कप्तान रहेंगे सुनील नारायण। यहाँ पर मैं लिया हूँ दोस्तों रोहित शर्मा को एज अ वाइस कैप्टन, दोनों मैंने विकेट कीपर को रखा है, ईशान किशन, फिलिप सॉल्ट को, सूर्य कुमार यादव, श्रेयस अय्यर को भी मैं ले रहा हूँ। और अगर आप लोग लेना चाहते हैं तिलक वर्मा को तो तिलक वर्मा को ले सकते हैं दोस्तों वैभव अरोड़ा की जगह पर। बाकी तीनों मैंने ऑलराउंडर को लिया हुआ है। बाकी दोस्तों जसप्रीत बुमराह, कॉटजे। और ये जो मेरी टीम रहेगी पूरी की पूरी टॉप ऑर्डर को फेवर करते हुए रहेगी। और यहाँ पर मैं दोस्तों फास्ट बॉलर पर ज़्यादा फोकस किया हूँ। अब इसके बाद दूसरी टीम की बात करें, जो कि दोस्तों मैंने यहाँ पर ईशान किशन को नहीं लिया है, इसीलिए दोस्तों मैं यहाँ पर तिलक वर्मा को लिया हूँ और कैप्टन में बना रहा हूँ सूर्य कुमार यादव को और वाइस कैप्टन फिलिप सॉल्ट को। बाकी दोस्तों कोलकाता की तरफ से मैंने श्रेयस अय्यर को तो लिया ही है, साथ में दोस्तों रसल, सुनील नारायण को मैंने लिया, हार्दिक पांड्या को। और बॉलिंग में दोस्तों मैं एक चेंजेस कर रहा हूँ कि मैंने यहाँ पर मिचेल स्टार्क को लिया हूँ, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर मैं ईशान किशन को नहीं लिया हूँ तो सोच रहा हूँ कि मिचेल स्टार्क आते के साथ ही उनको आउट कर देंगे। बाकी दोस्तों कॉर्डजी और बुमराह तो मेरे रहेंगे ही। तो ये होगी दोस्तों यहाँ पर हमारी ग्रैंड लीग की टीम। और स्पेशल ग्रैंड लीग के लिए वीडियो के लिए नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लिए, थोड़ी देर में वो भी वीडियो अपलोड करूँगा, उसकी भी नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिलेगी। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। इस वीडियो में बस इतना।